कि दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले आर वी एनल यास रेल विकास निगाव लिए भारत सरकार की एक नवरतन कपनी जिसको अभी 2023 में नवरतन का अउदा मिला है क्या इस कंपनी में हमें निवेशित रहना चाहिए क्या नहीं रहना चाहिए इस वीडियो में आगे अगर मेरा व्यूपॉइंट आपके किसी भी काम आ सकता है तो मुझे खुशी होगी अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन उसको प्रेस करें आगे बढ़िए तो कि दोस्तों इसी तरह की वीडिय मैं ऐसी क्लिपिंग नहीं बनाना चाहता ताकि आपको लग यार यह डेटा पता नहीं कहां से लेगा है वो सब डेटा फ्रीली पॉब्ली डोमेन में अवेलेबल है बट इस वीडियो में उस पॉब्लिक डोमेन के डेटा को यूज करके क्या हम कोई अनलसिस कोई निकाल सकत है वो करने कोशिश करें तो चलिए बढ़ते हैं और पोजिशन बनाने वाला हूं सब देखते हैं चले बढ़ते हैं वीडियो मागे दोस्तों देख आप देख पार हैं इसक्रील के ओपर में यह ऑफिशल वेबसाइट है आप गूगल करेंगे तो आपको यह मिल जाएगी सबसे बड़ी बात है कि यह जो काम करती है शायद ही कोई करता हूँ मोनोपोली है सोच के रखिए इस कंपरी में इतनी एक्साइटमेंट क्यों दिखाई दे लिए अगर इसको बारे में इस तो बारत सरकार इस समय रेलवेज को बढ़ाने में लगी हुए रेलवेज एक मल्टी बैगर सेक्टर है रेलवेज के शेयर समें पिछले एक साल से मेरे ट्रेडिंग नुग मेंबर्स को दिलवा रहा हूँ मैंने कहा था कि रेलवेज नेक्स मल्टी बैगर शेयर होगा हमने प्रॉफिट उसमें 800 रुपी के आसवास बुक किया है सोचके देखिए हमने बहुसा ऐसे शेयर ते रेल टैल औरी टेक्स रेल यह सभी शेयर ते रेलवेज के जिसमें बहुत पैसे बनाए आज हम चार्च करेंगे और भी किसी शेयर के बारें डिस्कुर्शन करना तो प्रीज इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बताईगा तभी दूसरा शेयर हम कंटिन्यू करेंगे सबसे बड़ी चीज जो मुझे इसमें अट्रेक करती है कोई बहारतरगारी कंपनी है पब्लिक के पास इसमें कोई भी इंटरस नहीं था सुचके देगें डिमेस्टिक इंस्टिटूशन इंटरस ने भी इसमें 5.44 पसंट की इंस्टूशन की विस्केदार इसमें दिखाई देती है अगर इसके फंडमेंटल सी बात करने कोशिके स्टॉक का पी 23 का है इंडस्री का पी 39 का तो फ हाई बने कमणी ने जो सिर्फ दो दिन पहले का इसके पास ब्राद एकनम से क्रैश हुआ सब सोगे रहे इस स्टॉक में प्रॉफिट बूखिंग आए क्यूं कि पहले यह सौक हमने 70 रुपे विलिया था देखे चार्ट के पर चलते हैं इस टॉक में कुछ दिन पहले पिछ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बेल नोटिफिक्शन रखेगा नोटिफिकेशन फॉर आल पर क्लिक करना मत भूलेगा नहीं तो नोटिफिकेशन नहीं आएगी यहां पर 140 के बाद में हमने यूट्यूब बहुत ही क्लिरली पीशे दो मैने से आपको बता रहा था क कि यह मैंने अंटरी आं 120 पर गी थी और अगले 10 दिन के अंदर अंदर क्या हो देख लीजिए 200 रुपे काही लगा कल इस पर प्रॉफिट बॉकिंग किया मैंने जब प्रदाग गिरा है तो 175-176 से आसवाद कुछ प्रॉफिट बॉकिंग किया और अभी कुछ पोशिशन हो पूछक लिए अगरी को अगर आप पर फ्री चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दिया हुगा, आप उस पर कॉल कीजिएगा, अपना फ्री सेशन बुक कियेगा, एक सेशन, दो सेशन आप पोचिए, दो सेशन नहीं मिलें, यह आप फ्री सेशन देख सकते हैं, जाके देखे अब यहाँ पर क्या इसको हमें इस भाव पर लेना चाहिए, 70 रुपे की चीज, 200 रुपे होई, करेक्शन लाजमी है, तो करेक्शन कहां तक हो सकते हैं, यह आज ही लाइव में आपको कहा था कि यह एक जोन रहने वाला है, यह मेरे हिसाब से जोन है, 150 से 160 का, यहाँ पर अ बीचे कहीं देखा था मैं आप से शेयर करता हूँ, यहाँ पे कुछ आपको मिलेगा, जरा सा और ठ्छान से देखते हैं, जी हाँ, आर्वेनल की ओर्डर को देखें, as of quarter 3, FY22, FY22 quarter 3 की बात करें, बाउन हजार करोड के ओर्डर थे, सोचे बाउन हजार करोड के, 34,000 करोड क मिला, आप से शेयर करता हूँ, अगर कॉर्टर की बात की जाए, तो कॉर्टर में देखी, जहां 2020 में 3,000 करोड की कमपनी थी, 3,000 करोड का सेल्स हो रही, वहीं बढ़के 5500 करोड का सेल्स हो गया, और यह सेल्स बढ़ेगा, यह सेल्स बढ़ेगा, क्योंकि सरकार, इंफरा म में, रेलवेज में, दुनिया भर का पैसा लगा जी, तो मेरे हिसाब से रेलवेज सेक्टर एक जैकपोट है, और अपरेटिंग प्रॉफिट माजिन देखी, 6% के आसपस का मेंटेन करें, इस तरगाई कमनी बहुत जारा अपरेटिंग प्रॉफिट माजिन नहीं रखती है प्रॉफिल लॉच सेट में शांदा दिखाई देती है, प्रॉफिल लॉच से बहुत ही शांदार, यहां पे मुझे रियेंट्री बड़ेच्छ दिखाई देती है, यहां पे 150-160 में अगरेट सॉस्टेन करता है, तो यह स्टॉक नए हाई की तरफ से लेगा, और मेरा नेक् लेटी में चार्च राम लगा सकता है, यह आपकी थोड़ी सपोर्ट कर सकता है, तो प्लीज मुझे भी आपके सपोर्ट करेंगे एक वीडियो के ऊपर में, आपका एक लाइक मुझे मुझे मोटिवेट करेगा, और दोस्तों से शेयर का नमत भूलेगा, क्योंकि काफी दि लग जाए, नोटिफिकेशन को अन रखिएगा, दोने चैनल दालने वाले, निया चैनल है अस्ती स्कैलपर के नाम से, पुराना चैनल डॉक्तर बिकुल कशी के नाम से, यह दोनों चैनल आपके हैं, दोनों आपको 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 बढ़ाने, एक पीटी सेवन ताउजन के पस-पस तक होगे हैं, सपोर्ट चीए, पुष्च यह आप लोगों के तब से, बहुत मैनेज करता हूँ, बहुत अच्छी अनलिसिस आपके साथ करता हूँ, लाइव मार्केट में बहुत इच ट्रेट्स आपको दिलाता हूँ, सपोर्ट कीजिए, पुष्च कीजिए, उन झाल चाल